Hello dear learners, English learners के लिए लेकर आए हैं हम काफ़ी यूज़फुल बैच DESCRIPTIVE_ENGLISH। जैसा कि आप जानते हैं कि एक English लर्नर से ऐसा एक्सपेक्टेड होता है कि वो English को अच्छा समझता हो, English को अच्छा लिखता हो, English को अच्छा बोलता हो और English को अच्छा पढ़ता हो। कई बार ऐसा होता है कि हमारे कैंडिडेट्स जो होते हैं, हमारे बच्चे जो होते हैं, उनको ग्रामर के रूल, नियम, कानून तो पता चल जाते हैं, आ, लेकिन जब वो अपने आइडियाज़ को खुद को एक्सप्रेस करना चाहते हैं, कोई मैसेज लिखना चाहते हैं, कोई पैराग्राफ लिखना चाहते हैं या कोई एप्लीकेशन या लेटर लिखना चाहते हैं, तो वहाँ पर उनको बड़े डाउट्स और कन्फ्यूजन्स होते हैं। अब कैसे लिखें, क्या सीक्वेंस फॉलो करें, कहाँ पर क्या लिखें, कहाँ पर क्या नहीं लिखें, ठीक है। पंक्चुएशन से रिलेटेड काफ़ी उनको प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, ठीक है, और वो एक अच्छा इंप्रेशन अपने रीडर के ऊपर नहीं डाल पाते। तो ये जो DESCRIPTIVE_ENGLISH बैच हम लेकर आए हैं, इसका पर्पस ये है कि जो हमारे English लर्नर्स हैं, जो हमसे English सीखते रहते हैं, ठीक है, वो इस स्किल में भी मतलब मास्टरी करें और अपने थॉट्स को, अपने आइडियाज़ को इफेक्टिवली अच्छी पंक्चुएशन के साथ में, एक अच्छे कोहेरेंट सिस्टम के साथ में एक्सप्रेस कर पाएँ। मतलब जो वो जानते हैं उसको एक्सप्रेस भी कर पाएँ, उनको उस समय कोई समस्या फेस ना, मतलब कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े जब उनको अपने थॉट्स को रिटर्न में ऑन पेपर लिखना। तो ये उस डायरेक्शन में हमारी तरफ से लिया गया फर्स्ट स्टेप है कि ऐसे लर्नर्स जो इस तरीके के प्रोग्राम को लेकर मतलब इंटरेस्टेड हैं और इस तरीके से अपने को और ग्रूम करना चाहते हैं English में, तो उनके लिए प्रोग्राम हम लेकर आए DESCRIPTIVE_ENGLISH। ये प्रोग्राम का शेड्यूल क्या है, इसका सिलेबस क्या है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस लेक्चर में दूंगा। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं DESCRIPTIVE_ENGLISH बैच का सिलेबस। तो देखिए, इसका सिलेबस जो है बहुत ही एलिमेंट्री और एसेंशियल जो हमने सिलेबस है इसका तैयार किया है। इसका सिलेबस है पंक्चुएशन बेसिक्स। जैसा कि आप जानते हैं कि व्हेन यू राइट समथिंग, चाहे आप कोई एप्लीकेशन लिखें या लेटर लिखें या पैराग्राफ लिखें, तो उसमें पंक्चुएशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कैपिटलाइजेशन का यूज़, जो एंड पंक्चुएशन मार्क्स होते हैं उनका यूज़, अदर पंक्चुएशन मार्क्स का यूज़, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम अच्छा पंक्चुएशन का यूज़ नहीं कर पाते हैं तो चांसेस हैं कि हम दूसरों की लिखी गई बातों को हो सकता है प्रॉपर ना समझ पाएँ, या हम जो लिखेंगे उसको दूसरे प्रॉपर ना समझ पाएँ और हम अपना जो कम्युनिकेशन है उसके थ्रू दूसरे को इम्प्रेस ना कर पाएँ, अपने रीडर को इम्प्रेस ना कर पाएँ। तो इसके लिए पंक्चुएशन के बेसिक्स पता होना, पंक्चुएशन के बेसिक यूजेस क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। तो हमारे इस बैच के सिलेबस में पंक्चुएशन बेसिक्स के यूसेज हैं और उसके बाद में आंसर राइटिंग। जैसा कि आपको पता है कि स्कूल में अभी आप क्या करते हैं कि वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में English के पेपर सॉल्व करते हैं, तो वहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। एक क्वेश्चन है, उसके चार ऑप्शंस हैं, उन ऑप्शन में सही आंसर आपको टिक करना है। लेकिन इस सिलेबस में हमने इंक्लूड किया है आंसर राइटिंग, कि अगर कोई आपको टेक्स्ट दिया गया है, और उस टेक्स्ट पे बेस्ड आपसे क्वेश्चंस पूछेंगे, तो आप उन क्वेश्चंस को किस तरीके से इफेक्टिवली आंसर करें टेक्स्ट पढ़कर समझकर, जैसा कि आप स्कूल में करते रहोगे। जब आप स्कूल में इंग्लिश पढ़ते रहोगे तो वहाँ पर आपको इसी तरीके के आंसर्स लिखने होते थे कि आपने कोई स्टोरी पढ़ी है, कोई पोएम पढ़ी है, फिर उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा गया, फिर आपको उसके क्वेश्चन के आंसर लिखने होते थे, लॉन्ग शॉर्ट इस तरीके के आंसर्स आपको लिखने। तो वो भी इसके सिलेबस में है कि how to write effective answers, answer writing जो है वो हमारे सिलेबस में है। साथ ही साथ में पैराग्राफ राइटिंग, आंसर राइटिंग के बाद में फिर हम पैराग्राफ्स की पैराग्राफ्स को कैसे फ्रेम किया जाता है किसी टॉपिक पर, ठीक है, किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर हमें पैराग्राफ लिखना है तो हम कैसे इफेक्टिव पैराग्राफ लिख सकते हैं। ये letter writing, application writing, applications भी फॉर्मल लेटर्स ही होती हैं। तो जैसे हमें कोई कंप्लेंट लेटर लिखना है, कोई हमें जॉब एप्लीकेशन लेटर लिखना है, जॉब के लिए हमने कहीं पे देखा कि वैकेंसी है, ठीक है, और हम अप्लाई करना चाहते हैं, तो जॉब के लिए हमें एप्लीकेशन लेटर लिखना है, या कोई हमें कंप्लेंट लेटर लिखना है, ठीक है, या कोई बिजनेस लेटर लिखना है। तो इस तरीके से जो लेटर्स हैं, या अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को हमें लेटर्स लिखना है, तो लेटर राइटिंग है, एप्लीकेशन राइटिंग है, पैराग्राफ राइटिंग है, आंसर राइटिंग है, ये हमारे इस प्रोग्राम का सिलेबस है। और साथ ही साथ में पंक्चुएशन बेस। तो ये आपका सिलेबस है जो हम इस बैच में कवर करेंगे। अब बात कर लेते हैं शेड्यूल की। ये जो बैच है इसकी क्लासेस कब होंगी, किस समय होंगी, कहाँ होंगी, किस दिन होंगी, ये सारी बातें। तो बैच का जो हमने शेड्यूल बनाया है वो बच्चे, इसकी क्लासेस होंगी मंडे, वेंसडे, फ्राइडे को। अल्टरनेट डेज पे क्लासेस होंगी, Monday, Wednesday and Friday 8 PM, रात को 8 बजे लाइव क्लासेस हुआ करेंगी। नाइनटीन्थ अप्रैल से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, 19 अप्रैल से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल को वेंसडे है, उस दिन से हमारा बैच स्टार्ट हो जाएगा। 1 मंथ ड्यूरेशन है, वन, वन मंथ आपके लाइव लेक्चर्स होंगे और 3 मंथ्स आपको वैलिडिटी मिलेगी कि वो जो लेक्चर्स हुए हैं उनको आप रिकॉर्डेड फॉर्म में भी 3 मंथ्स तक रिवीजन के लिए, या कुछ लाइव क्लास में समझ नहीं पाए या लाइव क्लास में कुछ मिस हो गया तो आप उसको बाद में एक्सेस करने के लिए ये आपको 3 मंथ्स तक कोर्स की वैलिड आपके पास एक्सेस रहेगी कि आप 3 मंथ्स तक जो भी आपको पढ़ाया गया है आप उसके नोट्स बना सकते हैं, उसका रिवीजन कर सकते हैं। इस तरीके से आपको वैलिडिटी 3 मंथ्स मिलेगी। लेकिन ये जो सिलेबस है ये 1 मंथ में हम रेगुलर क्लासेस रखकर ऑल्टरनेट डेज पे कंप्लीट करें, ठीक है। तो हमें टाइम पता चल गया क्या है, डेज पता चल गए क्या है। उसके बाद में <clears throat> ड्यूरेशन क्या होगी लाइव लेक्चर्स की, वैलिडिटी कितने दिन तक आपको कोर्स की रहेगी, ये सब क्लियर। अब बात करते हैं कि बच्चे के दिमाग में सबसे पहले आता है कि भाई प्रोग्राम तो अच्छा है, ठीक है, यूज़फुल है और इंग्लिश लर्नर्स के लिए बड़ा ज़रूरी होता है ये राइटिंग स्किल, इसकी फ़ीस क्या है? तो अभी फ़िलहाल में हमने इसकी कोई फीस, रजिस्ट्रेशंस ओपन है, ठीक, फॉर अ लिमिटेड पीरियड। बस आप ऐसा समझिए अभी हमारा मन फीस लेने का नहीं है तो हम नहीं, तो फिलहाल में 19 तारीख तक जब तक ये क्लासेस नहीं स्टार्ट हो जाती हैं तब तक कोई फीस नहीं है। रजिस्ट्रेशंस ओपन है, बैच लिस्ट हो चुका है हमारे एप्लीकेशन पर। अगर आपने हमारा एसेक लाइव एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखा है अच्छी बात है, नहीं तो आप गूगल प्ले स्टोर से एसेक लाइव एप्लीकेशन जिस पे मेरी क्लासेस होती हैं आप डाउनलोड कर लीजिए, उस पर एक कोर्स लिस्ट हो चुका है और आप इसको फ्री में अभी ज्वाइन कर सकते हैं। बाद में हम क्या करेंगे, फीस लेंगे नहीं लेंगे, कितनी लेंगे, वो सब दूसरी बात है, बट फिलहाल में अभी ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, तो कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बस ऐप पर हो तो ज्वाइन कर लो, खुद को एनरोल कर लो प्रोग्राम में, नहीं ऐप पर हो तो ऐप डाउनलोड करके साइन अप करके और प्रोग्राम में ज्वाइन कर लो, ठीक है। तो कोई फीस नहीं है। <clears throat> कोर्स हमारे एंड्रॉयड ऐप पे, जैसा मैंने आपको बता दिया, हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन है एसेक लाइव, उस पर ये कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव लेक्चर्स भी आपके वहीं पर होंगे, आपका वीओडी जो है बाद में वहीं पर अवेलेबल होगा, लाइव टाइम में आप चैट भी मुझसे वहीं पर करोगे, ठीक। अब काम की बातें हमने सारी आपको बता दी हैं कि प्रोग्राम क्या है, सिलेबस क्या है, किन के लिए है, किस तरीके से आपको हेल्प करेगा, क्या स्केड्यूल है, क्या फीस है, सब पता चल गया। इसके बाद भी अगर आपको कुछ और जानना रहता है इस प्रोग्राम से रिलेटेड, कोई जानकारी आपको चाहिए, कोई क्वेरी है, ठीक है, तो अगर आप हमें कांटेक्ट करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप के थ्रू, हालांकि काफ़ी बच्चे होते हैं वो कॉल करते रहते हैं, बट मैं मना करता हूँ हमेशा कॉल मत किया करो, ठीक है। आप व्हाट्सएप के थ्रू इन कॉन्टैक्ट नंबर्स पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपकी क्वेरी है, जो भी आप जानना चाहते हो, पूछना चाहते हो, ठीक है, वो ये हमारे ऑफिस के नंबर्स हैं। आप इन ऑफिस नंबर्स पर व्हाट्सएप के थ्रू अपनी क्वेरी हमसे पूछ लीजिए, हम आंसर करेंगे, ज़रूर करेंगे, but sometimes it takes times, मतलब समटाइम्स इट टेक्स टाइम, कई बार टाइम लग जाता है, लेकिन आप निश्चिंत रहें, आपको रिप्लाई आएगा, ठीक है। ऑफिस के नंबर्स हैं double eight double eight seven eight double eight seven eight, double nine triple one nine one nine five nine. तो इन नंबर्स पर आप व्हाट्सएप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। बाकी तो बस इतना ही, सीखते रहिए, बढ़ते रहिए, कीप एंजॉइंग लर्निंग इंग्लिश, ठीक है। तो मिलते हैं लाइव क्लास में आपको, ठीक है, और सीखते हैं punctuation, letter writing, paragraph writing, answer writing और एप्लीकेशन, ठीक है। तो थैंक्स डियर लर्नर्स, मिलते हैं आपको लाइव क्लास में, तब तक के लिए बाय।